हेलो फ्रेंड, ऐप देख रहे हो माय फर्स्ट न्यूज. आज 31 अगस्त के बाद 20 करोड़ PAN कार्ड हो जाएंगे रद्दी। बचने के लिए खास बातें। PAN कार्ड होने के बावजूद रिटर्न दाखिल नहीं कर रहे लोग, लोन लेने या क्रेडिट कार्ड बनवाने में हो रहा इस्तेमाल। 31 अगस्त 2019 तक PAN कार्ड को आधार से जोड़ना जरूरी। 43 करोड़ PAN कार्ड जारी किए गए हैं। देश में रद्द होने के बाद बैंकिंग गतिविधियों या अन्य जगहों पर नहीं कर सकेंगे PAN का इस्तेमाल। 31 अगस्त आयकर रिटर्न दाखिल करने की तो आखिरी तारीख है ही। इसके अलावा PAN कार्ड को भी आधार से लिंक करने के लिए भी यह तय डेडलाइन है। अगर आपने अभी तक अपने PAN कार्ड को आधार से लिंक नहीं किया है तो तुरंत ही ऐसा कर लें। आयकर विभाग सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार यह कार्य कर रहा है। अगर आपने 31 अगस्त तक अपने PAN को आधार से लिंक नहीं किया तो फिर यह बेमानी हो जाएगा। आपको भविष्य में फिर से अपना नया PAN कार्ड जारी करवाना पड़ सकता है। 20 करोड़ PAN कार्ड रद्दी। देश में 20 करोड़ से भी ज्यादा PAN कार्ड रद्दी होने के कगार पर हैं। सरकार ने फैसला किया है कि 31 अगस्त 2019 तक व्यक्ति, हिंदू अविभाजित परिवार, कंपनी, ट्रस्ट या किसी अन्य श्रेणी में जारी PAN कार्ड को यदि आधार संख्या से नहीं जोड़ा जाता है तो उसे अमान्य घोषित कर दिया जाएगा। ऐसे कराएं लिंक। आयकर विभाग की ई फाइलिंग वेबसाइट www.incometaxfiling.gov.in को इंटरनेट पर खोल लें। यहाँ पर बाईं तरफ दिए लाल रंग के लिंक आधार पर क्लिक करें। अगर आपका आयकर अकाउंट नहीं बना है तो पंजीकरण करा लीजिए। क्लिक करते ही पेज खुलेगा जिसमें आपको अपना आधार नंबर, PAN नंबर और आधार के अनुसार नाम भरना होगा। इसके बाद दिया गया कैप्चा कोड टाइप करें। जानकारी भरने के बाद नीचे दिख रहे लिंक आधार ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद आपका PAN कार्ड आधार से लिंक हो पता कर सकते हैं। आधार PAN कार्ड लिंक का स्टेटस आयकर विभाग की website income tax filing dot gov dot I N पर जाना होगा। यहाँ पर लिंक आधार के नाम से ऑप्शन है। इस पर क्लिक करने के बाद एक विंडो खुलेगी। इस विंडो में आपको लाल रंग से ब्लिंक करते हुए क्लिक here पर क्लिक करना होगा। एक नया पेज खुलेगा। इसमें PAN कार्ड नंबर और आधार नंबर देना होगा। इसके बाद आपको कार्ड लिंक होने का स्टेटस पता चल जाएगा। आयकर विभाग की ओर से PAN कार्ड रद्द होने के बाद उसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। अभी देश में 43 करोड़ PAN कार्ड धारक हैं, जबकि 120 करोड़ लोगों के पास आधार कार्ड है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो।